और अगली खबर का रुख कर लेते हैं। उन्नीस सौ तिरानबे के मुंबई सीरियल बम धमाकों के दोषी Abu Salem को अक्टूबर 2030 में जेल से रिहा किया जा सकता है। Supreme Court ने आज कहा कि केंद्र Portugal को दी गई अपनी प्रतिबद्धता का सम्मान करने के लिए बाध्य है। प्रतिबद्धता के अनुसार Abu Salem को 25 साल से ज्यादा समय तक जेल में नहीं रखा जा सकता था। लंबी कानूनी लड़ाई के बाद नवंबर 2005 में Salem को Portugal से भारत लाया गया था। उसके प्रत्यर्पण के समय भारत ने Portugal को आश्वासन दिया था कि उसके खिलाफ मृत्युदंड या 25 साल से अधिक के जेल से कोई जेल का कोई आरोप नहीं लगाया जाएगा। तो उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई सीरियल बम धमाकों में Abu Salem को एक तरीके से बड़ी राहत के तौर पर Abu Salem की खबर सामने आई है। यहाँ पर कोर्ट द्वारा ये कहा गया है, Supreme Court ने साफ तौर पर कहा है कि पुर्तगाली सरकार को जो भारत सरकार की तरफ से आश्वासन दिया गया था उसका पालन करना चाहिए और केंद्र सरकार उसका पालन करने के लिए बाध्य है। यानी साफ तौर पर अगर देखें तो 25 साल की जेल की सजा काटने के बाद Abu Salem को रिहा कर देना चाहिए, ये Supreme Court की तरफ से साफ-साफ शब्दों में कह दिया गया है। और आपको ये भी बता दें कि साथ ही साथ लंबी कानूनी लड़ाई के बाद नवंबर 2005 का वो समय था जब Abu Salem को Portugal से भारत लाया गया था और उसी समय दोनों देशों के बीच ये प्रतिबद्धता जताई गई थी कि 25 साल से ज्यादा जेल की सजा Abu Salem को नहीं होनी चाहिए। और इसी में ये बड़ी अपडेट आपको बता दें, Supreme Court की तरफ से जो साफ शब्दों में केंद्र सरकार को कहा गया कि 25 साल होते ही Abu Salem को उसे रिहा कर देना चाहिए।